नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. दोस्तों आज आपको थोड़ा अलग टाइप का वीडियो लग रहा होगा, इसलिए कि घर में देखिए कोई है नहीं, सब गया है दुर्गा पूजा की फेस्टिवल का शॉपिंग करने के लिए। तो मैं और मेरी बेटी सिर्फ हैं और ये अपना होमवर्क बना रही है, बगल में बैठ के आप देख रहे हैं। और चूँकि मुझे वीडियो भी बनाना था, आप लोग के साथ जुड़ना भी था, आज लाइव ट्रेड का वीडियो भी नहीं दिया क्योंकि मैं ट्रेड किया नहीं तो मैंने आप लोगों को दिया भी नहीं इसके लिए। लेकिन bank nifty वाले की और nifty के वीडियो की बात करूंगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ तो, तो यहाँ पे जो है nifty और bank nifty की बात कर लेंगे। देखिए पसंद आए वीडियो ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, फीडबैक करिएगा। टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, RK TRADING मोबाइल ऐप को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, एंड्रॉयड वर्जन, जहाँ पे आपको लाइव मार्केट में कॉल मिलता है। मैं खुद फास्टिंग में चल रहा हूँ, नवरात्रि का क्या हुआ है, इसके वजह से आवाज़ भी थोड़ी धीरे आ सकती है, हो सकता है क्योंकि फास्टिंग में हूँ इस वजह से। तो खैर चलिए शुरुआत करता हूँ bank nifty. और आज आपको चार्ट इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे दिख रहा होगा। देखिए मैं यहाँ पर आपको दिखा दूं कि bank nifty जो लो लगाया ना वो चौवालीस तैंतालीस हज़ार आठ सौ तिरसठ का लो लगाया है और क्लोजिंग भी कर रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो क्लोजिंग भी ये किया हुआ है। चलिए मैं यहाँ पे पेन टूल ओपन कर लेता हूँ। क्लोजिंग भी ये किया हुआ है तैंतालीस हज़ार आठ सौ नब्बे। इसका मतलब क्या है कि आठ सौ तिरसठ और आठ सौ नब्बे की अगर मैं बात कर लूँ तो ये बिल्कुल लो इक्वल टू क्लोज है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ लो इक्वल टू क्लोज है ना। ये मेरा टच लैपटॉप है, इसके वजह से मैं यहाँ पे उंगली से भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे आप यहाँ पे देखिए लो इक्वल टू क्लोज, अगर लो इक्वल टू क्लोज है इसका मतलब क्या है, ये बियरिश है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बियरिश जोन में फंस गया है bank nifty. तुम सुनो नहीं, तुम अपना होमवर्क करो, मैं अपना होमवर्क कर रहा हूँ, तुम अपना होमवर्क करो, ठीक है। तो चलो चलिए आगे बढ़ता हूँ। इसकी आदत है ये जो है अपना काम रोक करके टाइम बिताने लग जाती है, है ना। बनाओ बनाओ होमवर्क बनाओ। <clears throat> अब ये लो इक्वल टू क्लोज है, तो लो इक्वल टू क्लोज में क्या है कि कल का सीधा सीधी देखिए, ज़्यादा डिटेल में आज नहीं बता पाऊंगा कारण कि कंफर्टेबल भी यहाँ पे नहीं हूँ मैं उसे। तो तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास आपको ये एक प्राइस याद रखना है कि forty three thousand eight fifty अगर इसके नीचे निकलता है तो आपको सेल कर लेना है, आपको बिल्कुल सेल साइड में चल जाना है तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास के अगर नीचे निकलता है तो। और इस कंडीशन में जो आपके टारगेट बनेंगे, सिंपल समझिए, पहला छोटा वाला टारगेट होगा तैंतालीस आठ सौ का, फोर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड, ये छोटा टारगेट। और ये इंपॉर्टेंट लेवल है I am P, मैं यहाँ पे लिख दूं I M P, this is very very important level. तैंतालीस हज़ार आठ सौ के नीचे अगर ये गिरता है तो फिर आपके लिए नया लेवल खोलेगा जिसका प्राइस आता है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ, यानी कि तीन सौ पॉइंट की रैली वहां तक आपको मिलता है। अगर ये तैंतालीस आठ सौ के नीचे आ गया दोस्तों तो ये बहुत ही विध्वंस मचा देगा इस कंडीशन में। फिर आप यहाँ पर एक प्राइस, चलिए मैं आपको यहाँ पर एक लेवल की बात करो तो तैंतालीस पाँच सौ, ठीक है। आप इस कंडीशन में क्या करें, पुट ऑप्शन ले सकते हैं। अगर ये कल तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास, आठ सौ के नीचे आता है तो आप तैंतालीस हज़ार आठ सौ, forty three thousand eight hundred का ही पुट ऑप्शन लेके आप चल सकते हैं, इसमें दिक्कत वाली बात नहीं। बिल्कुल आप पुट ऑप्शन यहाँ पे लीजिए, कहीं टेंशन नहीं है। और इंडेक्स नीचे आने पे ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा, लेकिन तैंतालीस आठ सौ के नीचे जो टारगेट बनेगा आपको सौ सौ पॉइंट का टारगेट लेना है, सौ सौ हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट का। हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट का मतलब क्या है कि forty three thousand seven hundred है ना, forty three thousand six hundred. एक मिनट में पेन टूल को ले आता हूँ, पेन से लिखने में बनेगा, है ना। तो अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि फोर्टी थ्री थाउजेंड, तैंतालीस हज़ार आठ सौ के नीचे अगर निकलता है आप सेल करिए, पुट ऑप्शन ले लीजिए इस कंडीशन में, तैंतालीस हज़ार आठ सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इस कंडीशन में इंडेक्स जब नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन प्रॉफिट देगा, लेकिन जो टारगेट बनेंगे, जो टारगेट बनेगा आपका तैंतालीस हज़ार सात सौ, forty three thousand seven hundred से लेके फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का एक टारगेट देखने को आपको मिलेगा। इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि ये नीचे नहीं आए। देखिए जिस तरह की इसने कंडीशन बना रखे हैं, चांसेस तो है कि ये नीचे आ जाए, लेकिन हो सकता है कल एक रिवर्सल भी मिल जाए। तो क्या होगा यहाँ पर से, फिर आपकी बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ से खुलेगा, ठीक है। तो आपको बाय करना है लेकिन अभी नहीं। अब यहाँ पर एक लाइन मुझे लगाना होगा, वो लाइन मैं यहाँ पर से ड्रॉ करता हूँ। चलिए ये लाइन मैं ले लेता हूँ और ये प्राइस आ गया, समझिए तैंतालीस हज़ार, मुश्किल है, चौवालीस हज़ार, वो लेवल आता है चौवालीस हज़ार। पंद्रह मिनट के चार्ट ऐसे तो मुझे यहाँ से दिख गया, लेकिन वो चौवालीस हज़ार का एक लेवल आ रहा है, है ना। चौवालीस हज़ार का लेवल पे ही मुझे मामला जम रहा है, अदरवाइज ये मामला जमता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। देखिए एक बॉक्स बना रखा है ना, ये क्या कर रखा है, एक बॉक्स। देखिए अगर रिस्क लेना है दोस्तों आपको तो तैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास वो भी एक लेवल आता है जिसके ऊपर आप रिस्क ले सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से चौवालीस हज़ार बढ़िया लेवल है। तैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास वो लेवल है जिसके ऊपर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकता है। यहाँ से आप बाय करें, बी यू वाई बाय कर सकते हैं। टारगेट आप चौवालीस हज़ार एक सौ से लेके बहुत अच्छा रहा मामला तो ये लेवल को वो क्लेम करेगा वापस से, जो ये वाला प्राइस आ रहा है। एक लेवल आपको याद होगा कि चौवालीस दो सौ पर वो बार बार सस्टेन करता था, तो चौवालीस दो सौ तक ये जाने की कोशिश कर सकता है, फोर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड ऊपर ज़्यादा उम्मीद नहीं, बहुत हो गया। आप मान लीजिए और रिकवरी आ गया तो हो सकता है चौवालीस तीन सौ का, लेकिन ये सब ग्लोबल न्यूज़ पे डिपेंड करेगा, ठीक है। आप कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं इस कंडीशन में, आप चौवालीस हज़ार का सस्ता वाला कॉल ऑप्शन ले सकते हैं या फिर आप तैंतालीस नौ सौ का एक कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं। क्लियर है?
अगर ऐसा नहीं, ये तो हुआ एक नॉर्मल कंडीशन में, और अगर ये गैप अप और गैप डाउन खुल जाए तो देखिए गैप अप खुल गया, कितना खुलेगा, चौवालीस वही दो सौ वाला, उससे ज़्यादा को उम्मीद ही नहीं रखा है मैंने, बहुत हुआ तो इस लेवल को क्लेम करेगा, इसका प्राइस वही चौवालीस दो सौ का है, है ना। तो अगर ये लेवल चौवालीस दो सौ तक यहाँ पे अगर ये खुल जाता है, अगर ये गैप अप यहाँ पे खुलता है तो आपको सेल करना है, गैप अप, ठीक है, गैप अप, गैप अप अगर यहाँ पे खुलता है तो आपको प्रॉपर सेल करके चलना है, आपको सेल करना है अगर ये चौवालीस दो सौ या तीन सौ के आसपास खुलता है तो। और टारगेट हो सकता है चौवालीस एक सौ। देखिए दोस्तों लिखने में आज नहीं बन रहा, पहले ही मैंने बता दिया वीडियो की शुरुआत में, इसलिए चौवालीस हज़ार ये सेल करना है और वापस ये तैंतालीस आठ सौ के लेवल को क्लेम कर सकता है। तो ऊपर से आप पुट ऑप्शन ले सकते हैं चौवालीस हज़ार दो सौ के स्ट्राइक प्राइस का, ठीक है, forty two, forty four thousand two hundred के स्ट्राइक प्राइस का। ये गैप अप सिनेरियो में होगा। और अगर ये गैप डाउन हो गया यानी कि नीचे खुलता है तब, तो नीचे जो है गैप डाउन, गैप डाउन, ठीक है, गैप डाउन अगर खुल गया और ये डायरेक्ट तैंतालीस पाँच सौ पे खुलता है, तो देखिए ये एरिया है जहां पर आप बाइंग का रिस्क ले सकते हैं, तैंतालीस पाँच सौ पे खुलता है तब। और इस कंडीशन में जो आपको टारगेट बनेगा वो तैंतालीस हज़ार छः सौ से लेके बहुत हुआ तो तैंतालीस नौ सौ जो कि लगभग आज का क्लोजिंग प्राइस है वहां तक। कॉल ऑप्शन ले सकते हैं यहाँ से आप, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन ले सकते हैं। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। क्लियर है? चलिए ये तो हुआ एक bank nifty का लेवल। अब इसी हिसाब से अगर हम nifty की बात कर लें तो चलिए मैं nifty के चार्ट यहाँ पे लगाता हूँ और ये nifty, ये आ गया nifty का चार्ट। और nifty का चार्ट आपके सामने में आ रहा है तो क्या दिख रहा है nifty का चार्ट? अभी आजा भाई, nifty ने क्लोजिंग किया उन्नीस छः सौ सड़सठ के आसपास में, है ना। यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस एरिया है, आपको ये ध्यान रखना है कि ये वाला जो एरिया है, ये एरिया इसका मेन रेजिस्टेंस एरिया है। जब तक उन्नीस हज़ार सात सौ तीस, सात सौ पचास के ऊपर ये नहीं जाए तब तक आपको मामला जमता हुआ नहीं दिखेगा, यानी कि सौ पॉइंट आप ऊपर की बात कर सकते हैं। चलिए मैं इसको वन डे के चार्ट पर, वन डे के चार्ट पर शिफ्ट करता हूँ। या हाँ, तो आज की क्लोजिंग है, मैं क्लोजिंग सही देख रहा हूँ ना, या आज की क्लोजिंग है उन्नीस हज़ार आठ सौ, उन्नीस हज़ार छः सौ साठ और लो लगा उन्नीस हज़ार छः सौ साठ पर लो लगाया, उन्नीस छः सौ सड़सठ पर क्लोज किया है। वही दिक्कत है कि जैसे ही छः सौ पचास के नीचे जाएगा आपका सेलिंग हावी हो जाएगा, यानी कि उन्नीस छः सौ पचास इसके नीचे जाने पे आपको बिल्कुल सेल करना है, उन्नीस छः सौ पचास के नीचे जाने पर। और इस कंडीशन में टारगेट उन्नीस छः सौ से लेके उन्नीस हज़ार पाँच सौ तक का टारगेट आपको मिल सकता है। पुट ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं उन्नीस हज़ार, चलिए उन्नीस हज़ार छः सौ पचास के ही स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले लीजिए। और अगर बाय साइड तो उन्नीस सात सौ पचास के ऊपर, देखिए रिस्क लेना है तो आप उन्नीस सात सौ के ऊपर भी ले सकते हैं, उन्नीस सात सौ ऊपर के भी आप बाय कर सकते हैं, लेकिन बढ़िया रहेगा अगर आप 19,750 के ऊपर अगर आप बाय करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इस कंडीशन में जो आपके टारगेट बनेंगे वो 19,800, क्लियर है, यहाँ तक आपको एक टारगेट देखने को मिलेगा। और बहुत हुआ तो हो सकता है 19,850, हालांकि इसके ऊपर की उम्मीद नहीं है। कॉल ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं 19,700 के स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर जाने पे ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा, तो ये ध्यान रखना है आपको। क्लियर, अब बिल्कुल सही। और ये है, हाँ ये ठीक है, उन्नीस आठ सौ दिक्कत है, आठ सौ के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करेगा ना बहुत प्रॉब्लम है। तो ये, ये लेवल बन रहा है। गैप अप में देखिए अगर 200 पॉइंट ऊपर खुलता है गैप अप में तो ये कहाँ खुलेगा, ये खुलेगा हो सकता है ये उन्नीस आठ सौ पचास पर खुल जाए, है ना। अगर ये गैप अप खुलता है तो, गैप अप खुलता है तो उन्नीस आठ सौ पचास, तो यहाँ पर से आप सेल करिएगा और जो टारगेट बनेगा वो 19, देखिए आज स्क्रीनशॉट मत खींचिएगा, आज सुनिएगा क्योंकि मैं आज लिख नहीं पा रहा हूँ सही से, कंफर्टेबल यहाँ पे नहीं हूँ। अब यहाँ पे 19,750 तक और 19,700 के टारगेट आपको बन सकते हैं। अगर ये 19,850 के पास में ओपन होता है तो वहाँ से गैप अप में सेल करना है। पुट ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं इस कंडीशन में और 19,850 के ही स्ट्राइक प्राइस का लेके चल सकते हैं। क्लियर, इंडेक्स नीचे आने पे ये पुट ऑप्शन ऊपर जाएगा। और अगर ये गैप डाउन हो गया यानी कि जीडी हो गया और ये डायरेक्ट खुल जाता है 19,500 पे, ये बहुत बढ़िया लेवल है जहां पर आपकी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो जितना नज़दीक हो 19,500 के आसपास, 525 के आसपास आप बाय करें। टारगेट आपके 19,600 से लेके 19,700 तक का टारगेट बन सकता है। कॉल ऑप्शन आप लेना चाहें तो 19,550 के स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन आप लेके चल सकते हैं, ये ध्यान रखना है आपको दोस्तों। तो ये Nifty और bank Nifty का सारे लेवल है, सारा विश्लेषण है जो मैंने आ, कर दिया दोस्तों आप लोगों के लिए। और पता ही है आज घर में कोई है नहीं, सारे लोग दुर्गा पूजा की शॉपिंग पे गए हैं। आ, मैं और मेरी बेटी सिर्फ बैठे हैं। बेटी का चूँकि होमवर्क था इस वजह से ये नहीं गई है, स्कूल से इसको लाया हूँ, तब से घर में हम दोनों बाप बेटी बैठे हैं और काम कर रहे हैं अपना अपना, वो अपना कर रही मैं अपना कर रहा हूँ, खेल कूद रहे हैं आपस में, है ना। और तो चलिए अब मैं जैसे भी हुआ मैंने आप लोगों को वीडियो बना के दिया हूँ। अब मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।